उत्तर प्रदेश का सुल्तानपुर लोकसभा क्षेत्र इन दिनों राजनीतिक समीकरणों को लेकर बहुत ज्यादा चर्चा में है। चर्चा की वजह है मेनका गांधी और दूसरी चर्चा की वजह है Varun Gandhi. Varun Gandhi का भले ही पीलीभीत से टिकट कट गया हो, लेकिन अब वो मां मेनका के लिए प्रचार कर रहे हैं। मां मेनका सुल्तानपुर लोकसभा सीट से लगातार दूसरी बार बीजेपी की उम्मीदवार हैं। सुल्तानपुर लोकसभा से 2014 से 2019 के बीच मेनका गांधी के बेटे और बीजेपी नेता वरुण गांधी सांसद रहे। 2019 में बीजेपी ने मां और बेटे की सीटें आपस में बदल दी। मेनका गांधी को सुल्तानपुर दिया और इसी लिहाज से देखें तो पिछले 10 सालों से इस सीट पर बीजेपी का ही कब्जा है। वैसे बड़ी दिलचस्प ये सीट है, इसका इतिहास भी दिलचस्प रहा है। इस सीट पर किसी भी दल का कोई प्रत्याशी दोबारा चुनाव नहीं जीत पाया। वहीं मेनका लोकसभा चुनाव 2024 के लिए यहां से दोबारा नामांकन कर चुकी हैं। सवाल है, क्या मेनका गांधी इस बार इतिहास बदलेंगी? माना जाता है सुल्तानपुर लोकसभा सीट पर दलित और ब्राह्मण ज्यादा हैं, लेकिन यहां गैर यादव पिछड़ी जातियां भी परिणाम प्रभावित करने में अहम भूमिका अदा करती हैं। यूपी में लोकसभा चुनाव के बीच सुल्तानपुर के बाहुबली नेता और पूर्व विधायक चंद्रभद्र सिंह उर्फ सोनू सिंह ने सपा ज्वाइन कर ली। अखिलेश यादव संग उनकी तस्वीरें सामने आई तो सुल्तानपुर का सियासी पारा भी गर्म हो गया। सोनू सिंह ने साल 2019 में सुल्तानपुर से बसपा के टिकट पर बीजेपी प्रत्याशी मेनका गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। उन्हें महज 14,000 वोटों से हार मिल गई थी। दरअसल 25 मई को सुल्तानपुर लोकसभा सीट पर मतदान होना है। इससे पहले सोनू सिंह के अखिलेश खेमे में जाने के बाद माना जा रहा है इससे सपा प्रत्याशी को मदद मिलेगी। बाहुबली सोनू सिंह का अपने इलाके में दबदबा है। उनके खिलाफ दर्जन भर से ज्यादा मुकदमे दर्ज हैं। भाई यशभद्र सिंह उर्फ मोनू सिंह भी क्षेत्र में बहुत एक्टिव हैं। मोनू ब्लॉक प्रमुख रह चुके हैं। कहा जाता है यूपी के सुल्तानपुर में विधानसभा का चुनाव हो या लोकसभा का, इस ताकतवर परिवार का फैक्टर हरदम काम करता है। इस परिवार का राजनीति में अच्छा खासा दखल है। सोनू सिंह और मोनू सिंह का इलाके में दबदबा है। क्षत्रिय वोटर्स भी अच्छी खासी पकड़ वहां पर मानी जाती है। इस सीट पर गैर यादव ओबीसी जातियों में निषाद और कुर्मी 2014 से ही बीजेपी के साथ रहे, जबकि समाजवादी पार्टी ने यहां से निषाद प्रत्याशी के रूप में पूर्व केंद्रीय मंत्री राम भुआल निषाद को मैदान में उतारा। वहीं दूसरी ओर बसपा ने कुर्मी समाज से उदराज वर्मा को मैदान में उतारकर बीजेपी के समीकरणों को थोड़ा सा हिलाने की कोशिश की है। मेनका गांधी के नामांकन से इस बात की पुष्टि होती है कि बिगड़ते समीकरण को भाजपा ने पहले ही पहचान लिया। मेनका गांधी के नामांकन में योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री और निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद और अपना दल सोनेलाल पटेल के अध्यक्ष आशीष पटेल शामिल रहे। दरअसल कुछ मीडिया रिपोर्ट्स और कुछ वरिष्ठ पत्रकार कहते हैं निषाद समुदाय का बड़ा हिस्सा निषाद उम्मीदवार राम भुआल के साथ जाएगा। कुर्मी मतदाताओं का 3 टुकड़ों में बंटवारा होगा। बसपा से कुर्मी प्रत्याशी होने के कारण थोड़े कुर्मी मतदाता उधर भी जाएंगे। सपा की पीडीए रणनीति के कारण थोड़े सपा में जाएंगे, जबकि ज्यादा संख्या में बीजेपी की तरफ मूव होने की संभावना है।
लेकिन कुर्मी मतों में बंटवारे का सीधा असर बीजेपी पर पड़ेगा। समाजवादी पार्टी के नेता कहते हैं कि देश में इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। इसे समझते हुए लोग इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी को वोट कर रहे हैं। यादव और मुस्लिम मतदाता हमारे साथ थे और निषाद भी समाज हमारे साथ ही हैं। दूसरा, हमारी पार्टी ने कुर्मी समाज को इतना टिकट दिया कि यहाँ कुर्मी मतदाता 50% अपनी जाति के बसपा प्रत्याशी के साथ जाएंगे, बाकी बचे 50% में हमारे साथ लोग आएंगे। इसलिए कह रहा हूं कि जातीय समीकरण हमारे पक्ष में है। वैसे समाजवादी पार्टी ने दूसरी जातियों के बीच संतुलन साधने की कोशिश की है। पूर्व सपा विधायक और परशुराम की मूर्ति स्थापित कर ब्राह्मण नेता के रूप में उभरे संतोष पांडे के साथ पिछले लोकसभा चुनाव में सपा बसपा प्रत्याशी चंद्रभद्र सिंह सोनू इसी मंगलवार को सपा में शामिल हुए। पिछले चुनाव में चंद्रभद्र सिंह मेनका गांधी को कड़ी टक्कर देते हुए लगभग 15,000 मतों से चुनाव हार गए थे। ऐसे में ये संकेत मिल रहे हैं कि इसौली विधानसभा समेत अन्य विधानसभाओं में भी ठाकुर और ब्राह्मण मतदाताओं का झुकाव इंडिया गठबंधन की ओर हो सकता है। जातिगत आकलन के आधार पर दावा है कि सुल्तानपुर लोकसभा में दलित और ब्राह्मण मतदाता सर्वाधिक हैं। दलित मतदाता लगभग 3 लाख, ब्राह्मण मतदाता लगभग 2,75,000, मुस्लिम मतदाता लगभग 2,50,000, यादव मतदाता 2 लाख, ठाकुर मतदाता 1,75,000, वैश्य मतदाता लगभग 1,50,000, कुर्मी मतदाता लगभग 1,75,000 और निषाद मतदाता लगभग 2 लाख के करीब हैं। मेनका संजय गांधी की पहचान राष्ट्रीय कद की वरिष्ठ नेता के रूप में है। वो गांधी परिवार की सदस्य हैं, 8 बार सांसद रही हैं। इतना ही नहीं, बीजेपी की फायर ब्रांड नेताओं में से एक में उनकी गिनती होती है। सुल्तानपुर लोकसभा में मेनका गांधी की एक सक्रिय, सुलभ और सशक्त महिला नेता की छवि है। यही वजह है कि विपक्षी दल मेनका गांधी की बाहरी नेता के रूप में छवि गढ़ने में नाकाम रहे। सुल्तानपुर के भी कुछ लोग कहते हैं मेनका गांधी में स्पष्टवादिता है, वो जो भी काम कराती हैं करा देती हैं। अगर उन्हें लगता है कि कोई काम उनके द्वारा संभव नहीं होता है तो वो मना भी कर देती हैं। मेनका गांधी ने जिले का शहरीकरण किया, सौंदर्यीकरण कराया है, ट्रैफिक जाम से निजात दिलाई है, वेंडिंग जोन का निर्माण कराया है। ऐसे कई दावे वहां के लोग करते हैं। लेकिन पत्रकारों का एक धड़ा कहता है मेनका गांधी का राजनीतिक कद बहुत बड़ा है, सक्रिय नेता हैं, देश की राजनीति में महत्वपूर्ण और केंद्रीय भूमिका निभाने वाले गांधी परिवार के सदस्य हैं। उनके व्यक्तित्व के साथ ये एक अतिरिक्त विशेषता है। इन चीजों का लाभ भी उन्हें मिल रहा है। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी राम भुआल निषाद गोरखपुर की कौड़ी राम विधानसभा से 2 बार के विधायक रहे। साल 2007 में राम भुआल निषाद बसपा सरकार में राज्य मंत्री रहे। लोकसभा चुनाव 2014 में गोरखपुर से योगी आदित्यनाथ के खिलाफ बसपा के टिकट पर चुनाव लड़े, तीसरे स्थान पर रहे। इस सीट पर सपा ने राम भुआल को निषाद मतदाताओं को साधने के लिए प्रत्याशी बनाया। पिछले लोकसभा चुनाव में राम भुआल निषाद ने सपा के टिकट पर गोरखपुर से चुनाव लड़ा, दूसरे स्थान पर रहे। समाजवादी पार्टी के पिछड़ा वर्ग प्रदेश उपाध्यक्ष जेपी निषाद भी कहते हैं कि राम भुआल निषाद योगी आदित्यनाथ के सामने गोरखपुर से मजबूती से चुनाव लड़े। कौन कितनी बार का सांसद है ये मायने नहीं रखता।
5 साल में मेनका गांधी सिर्फ समाज के उच्च वर्ग का ध्यान देती रहीं, लेकिन समाज के दबे कुचले लोगों का ध्यान नहीं गया। सुल्तानपुर लोकसभा से मेनका गांधी को बीजेपी से उम्मीदवार बनाए जाने के बाद से ही राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज थी कि बीजेपी ये सीट बड़े अंतर से जीतने जा रही है, लेकिन सपा से राम भुआल निषाद और बसपा से उदराज वर्मा को टिकट मिलने के बाद बदलते जातीय समीकरण ने एक बार फिर सुल्तानपुर लोकसभा को हॉट सीट बना दिया है। और वरिष्ठ पत्रकारों का भी यही कहना है कि ये बहुत ज़्यादा कठिन चुनौती होगी नहीं मेनका गांधी के लिए। पिछले 10 साल में नरेंद्र मोदी के शासनकाल में एक नया वोट बैंक सामने आया है जो आवश्यकताओं और हितों की पूर्ति से जुड़ा है, जिसे लाभार्थी वोट बैंक कहते हैं। इसके अलावा राज्यों और केंद्र के माध्यम से विभिन्न योजनाओं के जरिए बड़े संगठनात्मक ढांचे के जरिए जमीन स्तर पर बेहद मजबूत है। हालांकि कुछ और वरिष्ठ पत्रकार ये भी मानते हैं कि इस बार चुनाव में अप्रत्याशित परिणाम आ सकते हैं और लोकतंत्र की यही खूबसूरती है कि बहुत कुछ निश्चित मानकर नहीं चला जा सकता। लेकिन इन सब के बीच फिलहाल सुल्तानपुर सीट को लेकर इस वक्त बहुत ज़्यादा चर्चा है। चर्चा इस बात को लेकर है कि वरुण गांधी वहां पर अपनी मां के प्रचार के लिए जाएंगे और चर्चा इस बात को भी लेकर है कि जिस तरीके से सोनू सिंह ने सपा का दामन थामा है, क्या ये मेनका के लिए सिर दर्द का सबब हो सकता है।
एग्जिट पोल 2024 1 जून शाम 6 बजे से। लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून सुबह 7 बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल Amar Ujala पर। amarujala.com।